दोस्तों नमस्कार, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं पिक्चर में, Corel Draw के अंदर किसी भी टेक्स्ट, किसी भी टेक्स्ट या इमेज के ऊपर अब वेट पेंट इफेक्ट कैसे लगाएं वो आज मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आपके पास जो है Corel Draw का कोई भी वर्जन होना चाहिए। जैसे मेरे पास यहाँ पे Corel Draw है, यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है। तो चलिए मैं इसको एक बार रिमूव कर देता हूँ आपको, बिल्कुल शुरुआत से मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कि कैसे हम इसको ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ से मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप फाइल का ओरिएंटेशन टेक्स्ट के हिसाब से ले लें, ओरिजेंटल वर्टिकल जैसा भी आपको सूटेबल हो वैसे ही ले लें, जैसा जितना अगर लेंथ है आपकी टेक्स्ट की वो उस हिसाब से ले लें। तो यहाँ पे मैं चलिए टेक्स्ट लेता हूँ, एफ एट टेक्स्ट लेने का शॉर्टकट होता है, या फिर डायरेक्टली आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट के लिए यहाँ पे मैं कुछ भी लिख देता हूँ, जैसे मैं यहीं पे ये लिख देता हूँ Corel Draw, Corel Draw मैंने लिख दिया। उसके बाद आप इसका साइज जो है इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे साइज इंक्रीज करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आप क्या करें, फॉन्ट टैब में जाके देखिए, ये आप कोई भी, वैसे तो काफ़ी सारे फॉन्ट है, जो आपको सूटेबल लगे, आपको अच्छा लगे वो ले लें, ठीक है। लेकिन मुझे जो पेंट का जो इसका स्टाइल अच्छा लगा वो मुझे ये लगा, भामस हैवी, ठीक है। तो यही स्टाइल स्टाइल मैं ले रहा हूँ। तो यहाँ पे इसको बड़ा कर लेता हूँ थोड़ा सा और मैं, ठीक है। उससे पहले दोस्तों इसकी एक मैं कॉपी करके रख लेता हूँ। यहाँ पे मैं प्लस बटन से कॉपी हो जाती है, यहाँ पे इसकी कॉपी होगी। अब एक कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ ले लेता हूँ, ठीक है। अब कॉपी का मैं बाद में बताऊंगा आपको क्या क्या करेंगे, कॉपी का साइड में रख लेते हैं। तो आते हैं मेन हमारे टेक्स्ट के ऊपर। तो दोस्तों इसको आपने क्या करना है, आप बेशक इसके अंदर कलर डालें ना डालें कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आप इसके अंदर वेट पेंट इफेक्ट लगाएंगे। अगर देखिए कलर का इफेक्ट कब पड़ता है, जब आप टेक्स्ट यूज करते हैं। जब आप बिटमैप यूज करते हैं तो उसके ऊपर कलर का कोई फायदा नहीं होता, आप कैसा भी यूज करें, ठीक है। तो यहाँ पे आप बिटमैप पे जाएंगे दोस्तों, सेलेक्ट करने के बाद टेक्स्ट को बिटमैप पे जाने के बाद आपको कन्वर्ट टू बिटमैप कर दें। और यहाँ पे देखिए दो तीन ऑप्शन है, रेजोल्यूशन आप तीन सौ ही रखें, अच्छा रेजोल्यूशन होता है जो। कलर मोड में आप देखिए काफ़ी सारे मोड हैं, लेकिन आप यहाँ पे सी एम वाई के रखें। आर जी बी और सी एम वाई के में थोड़ा सा डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पे एक हाई लेवल की आपको फाइल मिल जाएगी सी एम वाई के कलर में बत्तीस बीट में, ठीक है। तो यही रखें, बाई डिफॉल्ट आपको ये मिलेगा, आप यही रखें। उसके बाद ये कुछ नहीं आपने छेड़ना, ओके कर दें इसे। हमारा जो टेक्स्ट था वो बिटमैप में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब यहाँ पे जाएंगे हम बिटमैप पे एक बार फिर से जाएंगे और यहाँ पे डिस्टोर्ट एक ऑप्शन है डिस्टोर्ट। तो यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए जूम करके डिस्टोर्ट के ऊपर यहाँ पे वेट पेंट नाम की एक ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे वेट पेंट, इस पे जाएंगे, ठीक है।
ये वेट पेंट मैंने सेलेक्ट कर दिया और जैसे मैं वेट पेंट को सेलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ पे देखिए ये इस तरीके का इसके ऊपर कलर एक फेड हो जाता है, ठीक है, थोड़ा सा देखिए। तो इसको ओके कर दें दोस्तों। ओके करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इसके देखिए ट्रेस बिट मैप, देखिए दो तीन ऑप्शन डायरेक्टली यहाँ पे जाएं, ट्रेस बिट मैप क्लिक करेंगे, आउटलाइन ट्रेस और लाइन आर्ट, या तो यहाँ से कर लें या फिर इसके राइट क्लिक करके आप आउटलाइन ट्रेस लाइन आर्ट कहीं से भी कर लें, सेम चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे चलिए यहाँ से कर लेते हैं लाइन आर्ट और यहाँ पे कीप ओरिजिनल साइज करें, कीप ओरिजिनल साइज यहाँ पे देख लें, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा ये प्रोग्रेस हो रहा है यहाँ पे। उसके बाद मैं आपको सेटिंग बताऊंगा और कुछ एक दो आप कर सकते हैं जो भी, ठीक है। देखिए टेक्स्ट ये इस तरीके, इनको कम ज़्यादा थोड़ा बहुत आप करना चाहें, आप इसका इसकी रफनेस जो है कम या ज़्यादा रखना चाहें तो आप कर सकते हैं। ज़्यादा बढ़ गई, चलिए यहाँ से थोड़ा सा और कम कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से इनको कर सकते हैं, ठीक है। इनकी रफनेस जो ये हमारा वाइट पेंट जो नीचे फ्लो है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे काफ़ी अच्छा हुआ, ठीक है। तो इसको मैं ओके कर देता हूँ। ठीक है, ओके करने के बाद जो हमारा टैक्स ये नीचे रह गया और ये जो हमने ऊपर लाइन आर्ट में कन्वर्ट किया था वो हो गया। इसको रिमूव कर देते हैं, अब हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे अब दोस्तों हमने क्या करना है, इसके ऊपर हमने एक पिक्चर ऐड करनी है। कोई भी फोटो आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं यहाँ से एक ये जो पेंटिंग है ये काफ़ी अच्छी है, वाटर वाली मुझे अच्छी लगी। आप और भी लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी जो भी आपको लगाना हो, जैसे ये पैरेट वाले लगा सकते हैं, ये लगा, चलिए ये लगा देते हैं हम। यहाँ से इसको मैं यहाँ रख लेता हूँ पिक्चर को, ठीक है। तो पिक्चर आप क्या करें, यहाँ से पहले मैं बता दूंगा, यहाँ से आप सेट कर लें, जहाँ भी आपको एडजस्ट करनी है कोई दिक्कत नहीं, और कहीं भी रख लें, पिक्चर सेलेक्ट होनी चाहिए। उसके बाद आप जाएंगे ऑब्जेक्ट के ऊपर। ऑब्जेक्ट के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा ऑप्शन प्लेस पावर क्लिप और प्लेस इनसाइड फ्रेम। यहाँ पे जाके आप इस पर सेलेक्ट कर दें। ये पिक्चर जो ऑलरेडी इसके अंदर चली गई, लेकिन अभी ये पिक्चर इसके नीचे है, वो बताता हूँ कैसे एडजस्ट करते हैं। तो राइट क्लिक कर लें और यहाँ पे एडिट पावर क्लिप कर लें, या फिर आप ऑब्जेक्ट में जाके भी कर सकते हैं पावर क्लिप, और एडिट पावर क्लिप यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। ये पिक्चर को उठाएं और यहाँ रख दें, ठीक है, जहाँ से भी आपको ऐसे लेना हो, ठीक है, ये रख देता हूँ। उसके बाद राइट क्लिक करके आप फिनिश एडिटिंग दिस लेवल कर दें। ये देखिए ये लेवल, ये हमारी जो पिक्चर थी इस तरीके से हो गई, इसके अंदर टेक्स्ट के अंदर चली गई है, ठीक है। अब यहाँ जो हमने टेक्स्ट लिया था वो हम इसकी जो शेडो नीचे हम देंगे उसके लिए आप कर सकते हैं। यहाँ से आप देखिए ऊपर रख लें, आप एडजस्ट कर सकते हैं नीचे ऊपर जहाँ भी आपको करनी हो। अब ऊपर है तो आप कंट्रोल और पेज डाउन की की दबा के इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं, जो आप साइड में ले सकते हैं इसको, इसकी शेडो जहाँ भी दिखाना चाहें आप दिखा सकते हैं। इसका कलर थोड़ा सा चेंज करना चाहें आप कर सकते हैं, जैसा भी आप कलर दे, देना चाहें। तो देखिए बिल्कुल हल्का सा एक शेड आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप ये स्टाइल बना सकते हैं और उसके बाद आप इसको दोनों को यहाँ से कंट्रोल जी करके ग्रुप में कन्वर्ट कर लें, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो हमारी शेप थी थोड़ी सी, ये देखिए बिल्कुल एक हो गई है। और अब आप इसको जो है सेव कर सकते हैं, जेपीजी में कर सकते हैं, पीएनजी में कर सकते हैं, जैसे भी आप सेव करना चाहें। काफ़ी सारे फॉर्मेट है, फाइल में जाएं, एक्सपोर्ट पे जाएं और यहाँ से आपको जो फॉर्मेट आपको जिस टाइप का चाहिए उसी के हिसाब से आप इसको जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों।